मैं रत्ना सिंह आप सभी को सादर प्रणाम करती हूँ। सर्वप्रथम मैं जनसुलभ पुस्तकालय का धन्यवाद करती हूँ, जिस मंच ने मुझे मन्नू भंडारी के साथ हुए अनुभवों को साझा करने का अवसर प्रदान किया। जैसा कि हम सब जानते हैं, हिंदी साहित्य जगत में मन्नू भंडारी एक सुप्रसिद्ध लेखिका हैं। उनका जन्म तीन अप्रैल 1931 को, लेकिन उनका वास्तविक जन्मदिन 12 जून को होता है, जिस अवसर पर जनसुलभ पुस्तकालय ने हम लोगों को बोलने का ये अवसर प्रदान किया। मैं तहे दिल से जनसुलभ पुस्तकालय का आभार व्यक्त करती हूँ। मैं, मेरा और मनु जी का, मेरी और मनु जी की यादों का सिलसिला उनके हौज खास वाले फ्लैट से शुरू होता है। बात कुछ ऐसी थी कि मैं उस टाइम पेशेंट देखती थी। मेरे पास एक दिन फ़ोन आया कि आपको कल सुबह मन्नू भंडारी जी के यहाँ जाना है। उस टाइम मैं नहीं जानती थी कि मन्नू भंडारी कौन है, क्या करती हैं, मुझे कुछ पता नहीं था। सो मैं रात भर यही सोचती रही, पता नहीं कैसी होंगी, कौन क्या है, क्योंकि मेरा हिंदी साहित्य से उतना जुड़ाव नहीं था। मैं एक गाँव के मध्यम वर्गीय परिवार की लड़की, जहाँ पर किताबों को पढ़ने का मौका ही नहीं मिला। हाँ सिर्फ जो पाठ्यक्रम में होता था, जिन लेखक लेखिकाओं के परिचय, जीवन परिचय पाठ्यक्रम में होते थे, बस उसे ही पढ़ लेती थी। खैर, अपनी बात पर आती हूँ। सुबह हुई और मेरे दिमाग में बहुत सारे सवाल उठ रहे थे। मैं जाऊँगी, कैसी पेशेंट होंगी, क्या होंगी, पता नहीं कैसे लोग होंगे, अजीबो गरीब सवाल। लेकिन मैं जब उनके घर पहुँची, कांपते हाथों से मैंने उनके दरवाजे की बेल बजाई। उनके यहाँ लक्ष्मी दीदी रहती थी, उन्होंने दरवाज़ा खोला और उनसे ही सवालों का दौर शुरू हो गया। नाम क्या है, कितने साल काम किया, क्या करती हो। खैर, उनके सवालों का जवाब देके मैं मन्नू भंडारी जी के कमरे में पहुँची। जब मैं उनके कमरे में पहुँची तो मुझे लगा कि पता नहीं मैं भी पहले से क्या सोच सोच कर बैठ जाती हूँ। वहाँ पर तो एकदम उल्टा था। उन्होंने इतने प्यार से मुझसे पूछा, बेटा नाम क्या है? रत्ना।
वो मुझे इतनी आत्मीय, इतनी सरल, इतनी साधारण लगी कि शायद मैंने कभी ऐसी महिला देखी ही नहीं होगी। मैं तो इतनी खुश हो गई। मैं सोच रही थी कि मैं क्या क्या सोच रही थी और अभी तो वो मुझे इतनी साधारण लग रही हैं। खैर, उन्होंने पूछा, पढ़ाई कितनी की है बेटा? एमए किया है मैंने। मैंने जवाब दिया, एमए? अरे वाह, तू इतनी पढ़ी है और यहाँ? मैम यूँ ही मैंने कहा तो उन्होंने कहा कि यूँ ही क्या, ये काम तो कोई और कर लेगा, तू ये काम क्यों इतना पढ़ लिख के? मैंने कहा कि ठीक है, मैं अभी तो यही करूँगी, बाद में सोचूँगी। हल्के से मुस्कुराई, चल ठीक है। खैर, एक दो घंटे बीते। उसके बाद में उनकी बेटी रचना जी हैं, उनका फ़ोन आया। तो उन्होंने कहा कि वो रचना जी को प्यार से टिंकू बुलाती हैं। उन्होंने कहा कि टिंकू, ये जो तुमने बिटिया भेजी है ना, ये बहुत अच्छी है। मतलब उसी दिन से उनकी तारीफ़ों का दौर चल पड़ा था। और मुझे ऐसा लग रहा था कि वो इतनी महान है और इतनी महान है कि उन्होंने मुझे देखते ही पहचान लिया था कि वो कैसी लड़की है। और मैंने तो दो तीन घंटे में क्या किया होगा, कुछ भी नहीं किया था, लेकिन उनकी तारीफ़ों का जो दौर था वो चल रहा था। तो रचना दीदी से भी मेरी बात हुई। उन्होंने कहा कि वो भी उतना ही मीठा बोल रही थी, इतनी साधारण, इतनी अच्छी जितनी कि मन्नू जी। खैर, हम दिन बीता और दूसरे दिन मन्नू जी को गुड़गांव आना था। क्या होता था कि वो दो दिन वहाँ रहती थी हौज खास में, चार दिन इधर रहती थी। इन दिनों उनकी थोड़ी तबीयत ख़राब चल रही थी, इसलिए वो बाहर कहीं जाती भी नहीं थी। तो रचना जी को भी ये लगता था कि थोड़े दिन यहाँ रहेंगी, थोड़े दिन वहाँ रहेंगी, तो उनका मन लगा रहेगा। इसलिए वो थोड़े दिन गुड़गांव रहती थी और हौज खास में। खैर, तो हम लोग गुड़गांव आ गए। गुड़गांव में मैं पहली बार रचना जी से मिली थी।
जो कि मुझे बहुत अच्छी, उनसे मिलकर मुझे बहुत अच्छा लगा था और उनके परिवार से भी मिली थी। सब कुछ मुझे बहुत अच्छा लग रहा था और ऐसा लग रहा था कि जो मैं सोच रही थी उसके कहीं कहीं ज़्यादा अच्छा था सब। तो यहाँ पे एक दो दिन रहने के बाद एक दिन मनु जी से कोई मिलने आया। तो वो आया और बैठा, उन्होंने अपना बाद में बताया कि मेरा क्या हाल है, मैं कैसी हूँ। पहले मेरी तारीफ़ करना शुरू कर दिया। तो ये रत्ना है, नाम याद नहीं रहता था उन्हें, फिर भी वो मुझसे पूछ लेती थी, क्या नाम है? तो बोलती थी, ये रत्ना है और बहुत पढ़ी लिखी, बहुत अच्छी लड़की है। वो अपने बारे में बाद में बताती थी, मेरी तारीफ़ पहले करती थी। और फिर एक जो भी आता था, जो भी कोई आता था, हर किसी से अपने बारे में बाद में एक बार मैं और मनु जी, निर्मला जैन जी के यहाँ गए तो वहाँ पे जाते ही उन्होंने पूछा कि मनु दी आप कैसी हैं? मैं ठीक हूँ और तुझे पता है ये लड़की बहुत अच्छी है, ये बहुत अच्छी लड़की है। जो भी आता था हर किसी से। और हाँ तो मैं आती हूँ कि मैं और वो रहने लगे और धीरे धीरे मेरा उनका लगाव बढ़ने लगा। मैं उन्हें कहानी पढ़ के सुनाती थी और वो सुनती थी। बहुत इतनी गहराई से कहानी सुनने लगती थी, इतनी गहराई से कि जैसे वो जब लिखती थी जितनी गहराई में जाके उतनी गहराई में वो चली जाती थी। हाँ। तो मैं एक दिन और हम दोनों बैठे थे, शाम को बैठ के हम लोग बातें करते थे। एक दिन बैठे थे तो उन्होंने, मैंने कहा कि मनु दी, मैं उन्हें, सॉरी, मैं उन्हें मम्मी बुलाती हूँ और उन्होंने भी, मैं इतनी, जिस बात को मुझे पहले कहना चाहिए था वो बात ही, बात मैं भूल गई, उसके लिए माफ़ी चाहती हूँ कि मैं इतनी सौभाग्यशाली कि उन्होंने मेरा प्यार से एक नाम रखा गुड़िया। वो मुझे हमेशा गुड़िया बुलाती हैं और मैं उन्हें प्यार से मम्मी, क्योंकि मुझे लगता है कि मैं इतनी देर से मन्नू जी मन्नू जी बोले जा रही हूँ तो इससे मुझे लगता है कि मैं उनसे दूर हूँ, जबकि मैं उनके बहुत पास हूँ, तो इसलिए मैं उन्हें मम्मी ही बोलती हूँ। तो मैंने एक दिन कहा, मम्मी मैं आपको एक बात बताऊँ? उन्होंने कहा हाँ बता।
तो मैं कहा कि मम्मी जब मैं पैदा हुई थी ना तो मेरी दादी मुझे प्यार नहीं करती थी, क्योंकि मम्मी की, मेरी मम्मी की शादी के बारह साल हो गए थे तब मैं पैदा हुई थी। और वो कहती थी कि पैदा हुई तो एक लड़की। तो उन्होंने बड़े उससे कहा कि आ मैं तुझे प्यार करती हूँ, और वो मेरे गाल को सहलाने लगी, मुझे प्यार करने लगी और बहुत प्यार किया उन्होंने। उसके बाद में ऐसे दिन बीतते जा रहे थे, मेरा उनका लगाव बढ़ता जा रहा था और कुछ दिन बीतते गए और हम लोग शाम को बैठ के बातें करते। कभी वो मुझे, मैं उनसे पूछती कि मम्मी तुम तो तब भी थी ना जब हमारा देश आज़ाद हुआ था। बोलती थी हाँ। मैं थोड़ी सी बात शुरू करती और वो शुरू हो जाती कि जब देश आज़ाद हुआ तो कैसे वो भी हिस्सा लेती थी उसमें, भाषण करती थी और सभाओं में जाती थी। एक बात और उन्होंने मुझे बताई कि तुझे पता है मैं जब रहती थी वहाँ पे, तो जब मैं अपने भानपुरा में रहती थी तो एक रंगरेज़, सॉरी भानपुरा या अजमेर मुझे ठीक से याद नहीं है, वहाँ रहती थी तो एक बाबा आते थे रंगरेज, वो आते थे और रंगरेज़ रंगरेज़ करके बुलाते रहते थे। तो अचानक से कुछ दिन पहले वो बाबा नहीं आए तो हम लोगों को लगा कि अरे क्या हुआ। कुछ दिन बीत गए, उसके बाद में फिर से मुझे वही आवाज़ सुनाई दी, रंगरेज़ रंगरेज़। तो हम लोग बाहर निकले तो हमने कहा कि बाबा क्या हुआ था आपको, आप आ क्यों नहीं रहे थे? उन्होंने कहा कि क्या करें, बंटवारा हुआ और मैं गलती से पाकिस्तान चला गया, फिर से वापस आया हूँ। और वो फूट फूट कर रोने लगे और कहा कि अपनी मिट्टी को छोड़कर कोई कैसे रह सकता है। और हाँ, तो मैं मम्मी को हर रूप में देखती हूँ, कभी वो नानी के रूप में, कभी दादी के रूप में, कभी गुरु के रूप में, कभी प्रे और प्रेरणा स्रोत, वो मुझे हर रूप में दिखाई देती हैं। बस मेरा जो भी मन होता है मैं उस रूप में उन्हें देख लेती हूँ और वो मुझे दिख जाती हैं। मैं उनको अपना सब कुछ मानती हूँ। आज मुझे उनके साथ इतना लगाव हो गया है कि ऐसे लगता है कि मैं उनसे दूर जाऊँगी तो मेरी ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी, मेरा जीना मुश्किल हो जाएगा। इतना ज़्यादा लगाव है मेरा उनसे। और हाँ, एक बात और जो मुझे हमेशा याद रहती है, वो एक दिन उन्होंने मुझे किसी काम के लिए बोला कि बेटा ये काम तू कर। मैंने कहा नहीं मम्मी मुझसे तो नहीं होगा।
अरे तुझसे सब होगा, तू सब कर सकती है। और तुझे पता है, तुझे एक बात बताऊँ? मैंने कहा हाँ मम्मी बताओ। जो भी हम करना चाहें, जो भी इंसान करना चाहे, उसको अगर वो दिल से करना चाहता है तो वो कर सकता है। कोई काम ऐसा असंभव नहीं है जो कि हम करना चाहें और कर नहीं सकते। ये बात मुझे उन्होंने तीन साल पहले कही थी और अभी तक याद है, हमेशा याद रहेगी। और हाँ, उन्होंने मुझे एक दिन मैंने कहा कि मम्मी तुम कुछ लिखो ना, सारा कुछ तो हम लोगों ने पढ़ लिया है, अब कुछ नया पढ़ने का मन करता है। तो उन्होंने कहा हाँ बेटा मैं ज़रूर लिखूँगी। ये बात वो हमेशा दिन भर में मुझे बहुत बार कहती हैं। मैं जब भी उन्हें बोलती हूँ मम्मी कुछ लिखो ना, वो बोलती हैं हाँ बेटा मैं ज़रूर लिखूँगी और देखना एक दिन बहुत अच्छा लिखूँगी। मैं कहती हूँ हाँ मम्मी तुम ज़रूर लिखोगी। अभी वो भूल जाती हैं कि वो कहती, कभी ये भी कह देती हैं कि नहीं बेटा मेरे से नहीं हो रहा। मैं उन्हें फिर से बोलती हूँ मम्मी तुम तो मुझसे कहती थी कि अगर कोई कोशिश करे तो क्यों नहीं कर सकता, तो आप भी तो कर सकती हो, आपने तो बहुत काम किया है, इतना ज़्यादा कि किसी ने नहीं किया, तो अभी भी कर सकती हो। एक दिन ऐसे ही हँसते हँसते मैंने कहा कि मैं बहुत थक गई हूँ। तो उन्होंने कहा क्यों, क्या हुआ? कहा आज पता नहीं क्यों बहुत पैर दर्द हो रहे हैं, अब मैं बुढ़ी हो गई हूँ। बोले अरे तू बुढ़ी हो गई है अभी से? बुढ़ी तो मैं हो रही हूँ, तुझे पता है मैं नब्बे साल की हो गई हूँ, नब्बे साल की। नहीं मम्मी अभी तो तुम जवान हो, यंग हो। नहीं नहीं मैं बुढ़ी हो गई हूँ। नहीं मम्मी तुम जवान हो और अभी तो तुम्हें बहुत काम करना है, तुम्हारी बहुत सारी कहानियाँ अधूरी पड़ी हैं, उनको पूरा करना है। हाँ हाँ वो तो ज़रूर करूँगी। कहा हाँ मम्मी वो ज़रूर करना है, क्योंकि वो कोई और नहीं कर सकता जो तुम कर सकती हो। कहती हाँ मैं ये काम तो ज़रूर करूँगी। एक दिन मैंने उन्हें कलम दी और कहा कि मम्मी लिखो ना आप कुछ आज। तो बोली ठीक है। और वो लिख, लिखती हैं रोज़, हर रोज़ लिखती हैं। ये तो नहीं पता उन्हें कि वो क्या लिख रही हैं, क्योंकि पढ़ नहीं पाती हैं, बट वो लिखती हैं। भले ही एक ही अक्षर को वो बार बार लिखती हैं, जो कि, जो अक्षर है कि मुझे कभी कभी उन शब्दों को देख के मेरे आँखों में आँसू आ जाते हैं कि जल्दी से मम्मी ठीक हो जाएँ और फिर से कुछ नया लिखें। वो बार बार वही लिखती हैं कि मैं चाहती हूँ कि कुछ नया लिखूँ, कुछ नया करूँ। मैं हमेशा कोशिश करती रहती हूँ कि मैं कुछ नया करूँ।
खैर तो हमेशा वो यही लिखती रहती। और मुझे पूरा विश्वास भी है कि वो ज़रूर कुछ नया करेंगी, ज़रूर कुछ नया लिखेंगी, जो कि जल्दी ही हम लोगों के सामने होगा। हाँ तो उन्होंने फिर कहा कि तू लिखना, तू भी तो लिख सकती है। मैं कहा, मम्मी, ये काम मेरे बस का नहीं है, मैं नहीं कर सकती, वो तो आप ही करो। अरे नहीं नहीं, तू सब कर सकती है, ऐसे कैसे तेरे बस का नहीं है? तो मैंने उनसे प्रेरित होके, उनकी बातों से प्रेरित होके, उनके मार्गदर्शन से एक लघु कथा लिखी, जो कि हंस में, अगले अंश में छपी भी है। हालाँकि मार्गदर्शन और भी कई लोगों का रहा। सुधा अरोड़ा जी ने भी मुझे मार्गदर्शित किया, रचना जी ने। हमारे एक कॉलेज टाइम के अध्यापक हैं, जिन्हों डॉक्टर संतलाल जो भाषा के सलाहकार हैं, उन्होंने भी मुझे मार्गदर्शित किया। इन सब लोगों के मार्गदर्शन से मैंने एक लघु कथा लिखी है, जो हंस में छप चुकी है। मैं ये सोचती हूँ कि जिसके लिए हिंदी साहित्य की ए बी सी डी का कहरा और कुछ भी ना पता हो, उसके लिए एक छोटी सी लघु कथा लिखना भी बहुत बड़ी बात है। और ये लघु कथा मैंने मन्नू जी, जिन्हें मैं मम्मी बोलती हूँ, मम्मी की वजह से ही मैं आज लिख सकी हूँ। उन्होंने ही मुझे हिंदी साहित्य की दुनिया में प्रवेश कराया है। उन्होंने ही मुझे हिंदी साहित्य पढ़ना सिखाया है। आज मैं जो भी कुछ अभी हूँ, मैं मनु जी की वजह से हूँ। उनकी वजह से ही मैं कुछ कर पा रही हूँ। जो भी मैं कुछ कर पा रही हूँ, वो मनु जी की वजह से ही मैं कर पा रही हूँ। हाँ तो मैं ये कहना ये कहना चाह रही थी कि मनु जी और मैं, हम दोनों का लगाव इतना बढ़ गया है, इतना बढ़ गया है, इतना बढ़ गया है कि मैं कभी अपने आप को अलग नहीं रख पाऊँगी, कभी मैं अपने आप को अलग नहीं कर पाऊँगी उनसे। और मैं फिर से अब कहना चाहूँगी कि मैं बहुत ही सौभाग्यशाली हूँ, इतनी खुद किस्मत हूँ कि मनु जी का प्यार मुझे मिला और उनका आशीर्वाद, उनकी प्रेरणा, उनका मार्गदर्शन सब कुछ मुझे मिला है। आज उनके वजह से ही मैं सब कुछ कर पा रही हूँ और वही मेरा सब कुछ है। हाँ तो मैं एक बात और कहना चाहती हूँ कि एक दिन मैं और मम्मी बैठे थे तो मेरा सिर दर्द हो रहा था। मैंने कहा कि मम्मी, मेरा सिर दबा दो ना, बहुत दर्द हो रहा है। अच्छा तेरा सिर दर्द हो रहा है? हम्म। और वो मेरा सिर दबाने बैठ गई। सोचो मेरे लिए कितनी सौभाग्य की बात है। और वो सिर दबाने लगी इतने में रचना जी, जिन्हें मैं दीदी बोलती हूँ, दीदी आई और कहा कि रत्ना, आज मुझे थोड़ी सी जलन हो रही है। मैंने कहा, क्यों दीदी, क्या हुआ? मैं थोड़ा सा डर गई थी कि पता नहीं क्या हुआ, कुछ बोले ना। खैर, उन्होंने फिर हँसते हुए कहा, अरे नहीं, मैं तो मजाक कर रही थी, मजाक। और इतने में हम तीनों, मैं और मम्मी और दीदी, हम तीनों ठठाके लगा के हंसने लगे। और हाँ तो एक बार और जब सुधा जी आई थी तो ज़्यादातर मनु जी हौज खास में शिफ्ट हो जाती थी। वो आई तो वो वहीं शिफ्ट थी। एक दिन मैं मम्मी के साथ बात कर रही थी तो सुधा जी ने कहा कि रत्ना, ऐसा लग रहा है कि मेरी वाली दोस्ती अब तेरे पास जाने वाली है। मे, मेरे जैसी दोस्ती तूने भी कर ली है। मैंने कहा आपकी जगह तो मैं नहीं ले सकती, लेकिन बस थोड़ी सी, थोड़ा सा प्यार पाने के लिए कोशिश कर रही हूँ। बोला, नहीं नहीं, तुझे पूरा प्यार मिलेगा। और हाँ, मन्नू जी की वजह से ही, उनके माध्यम से ही जो हिंदी साहित्य जगत की एक प्रतिष्ठित लेखिका सुधा अरोड़ा जी हैं, उनसे भी मेरा परिचय हुआ, उनका भी प्यार मुझे मिला, वो भी मुझे बहुत प्यार करती हैं। हमेशा फ़ोन करेंगी तो वो भी मुझे बिटिया, बेटा ऐसे करके ही हमेशा बुलाती हैं। उनके माध्यम से एक दो लेखिकाओं से और मिलने का मौका मिला, ममता कालिया जी, निर्मला जैन जी, जो ये सब हिंदी साहित्य जगत की महान और बड़ी लेखिका हैं। तो मैं अपने को बहुत खुद किस्मत, भाग्यशाली समझती हूँ कि जो ऐसी इतनी महान महान लेखिकाओं से मिलने का, उनका प्यार पाने का मुझे अवसर मिला। मेरे लिए तो बहुत बड़ी बात है क्योंकि गाँव से आने वाली एक साधारण मध्यम वर्गीय परिवार की लड़की और इतने बड़े बड़े लेखकों के साथ उनका प्यार पाना और उनके साथ बातें करना कितनी सौभाग्य की बात है कि मैं और मैं इतनी खुश हूँ, मैं इतनी खुश हूँ कि जिसे मैं शब्दों में नहीं बयां कर सकती। मेरे पास शब्द ही नहीं है कि मैं कितनी खुश हूँ। और मैं पुनः एक बार कहना चाहूँगी कि मैं बहुत बहुत खुद किस्मत सौभाग्यशाली हूँ, जो कि इन सब लोगों का प्यार, मनु जी का प्यार मुझे मिला।
मेरी बस ईश्वर से यही प्रार्थना है। आजकल वो ज़्यादा बोलती नहीं हैं। आजकल मम्मी ज़्यादा बोलती नहीं हैं, बैठी रहती हैं, क्योंकि पिछ, पिछले कुछ दिनों पहले उनको फिर से स्ट्रोक आया था, जिससे अभी उनकी काफ़ी याददाश्त कम हो गई है। तो मेरी ईश्वर से यही प्रार्थना है कि उनकी याददाश्त फिर से वापस आ जाए और वो मुझसे पहले जैसे फिर से बातें करें, जैसे वो मुझसे पहले बैठ के घंटों घंटों बातें करती रहती थी और वो पुनः कुछ नया लिखें। ये मेरे जीवन की सबसे बड़ी उपलब्धि होगी जब वो फिर से मेरे से वैसे ही बातें करेंगी और कुछ नया लिखेंगी। इससे बड़ी उपलब्धि मेरे लिए और कुछ नहीं हो सकती। हाँ तो मैं एक कहानी का कुछ अंश पढ़ना चाहूँगी, जो कि मनु जी को सबसे ज़्यादा पसंद है, जो जो कि मैंने उन्हें सबसे ज़्यादा बार सुना चुकी हूँ और वो उसे बेहद पसंद पसंद करती हैं। उसका कुछ अंश अभी मैं पढ़ना चाहूँगी। तो वो कहानी है स्त्री सुबोधिनी। प्यारी बहनों, ना तो मैं कोई विचारक हूँ, ना प्रचारक, ना लेखक, ना शिक्षक। मैं तो एक बड़ी मामूली सी नौकरी पेशा घरेलू औरत हूँ, जो अपने उम्र के बयालीस साल पार कर चुकी हूँ। लेकिन इस उम्र तक आते आते जिन स्थितियों से मैं गुजरी हूँ, जैसा अहम अनुभव मैंने पाया, चाहती हूँ बिना किसी लाग लपेट के उसे आपके सामने रखूँ और आपको बहुत सारे खतरों से आगाह कर दूँ। मैं जानती हूँ कि अपने जीवन के निहायत ही निजी अनुभवों को यूँ सरेआम कहकर मैं खुद अपने लिए बहुत बड़ा खतरा मोल लूँगी। मेरे मात्र पाँच साल के अल्पकालीन विवाहित जीवन पर भी संकट आ सकता है, पर क्या करूँ? मेरा नैतिक दायित्व मुझे ललकार रहा है कि अपनी हज़ार हज़ार मासूम किशोरी बहनों को, जो या तो ऐसी ही स्थिति में पड़ी हैं या कभी पड़ सकती हैं, अपने अनुभव से कुछ नसीहत दूँ, बर्बादी की ओर जाने से बचा लूँ। खतरा उठाकर भी यदि मैं दो चार बहनों का। क्या कहा? आपकी दिलचस्पी बेकार की लफ्फाजी में नहीं, आप असली बात जानना चाहती हैं? बहुत अच्छे। लफ्फाजी के प्रति यदि आपके मन में अरुचि है तो ये शुभ लक्षण, बहुत शुभ। आप सर्दियाँ बहुत सारे खतरों से बची रहेंगी। सांप का कांटा और बातों का मारा व्यक्ति बेचारा उठ ही नहीं पाता। मुझे ही देखिए, मेरी जो दुर्दशा हुई थी उसका कारण। अच्छा अच्छा, अब एक भी बेकार की बात नहीं, बिना किसी लाग लपेट के सीधी बात सुनिए, सीधी और सच्ची। मेरा अपने बॉस से प्रेम हो गया। वाह, आपके चेहरों पर तो चमक आ गई। आप भी क्या करें, प्रेम कम बकत है ही ऐसी चीज। चाहे कितनी ही पुरानी और घिसी पिटी क्यों ना हो जाए, एक बार तो दिल फड़क ही उठता है, चेहरे चमचमाने ही लगते हैं। खैर, तो ये कोई अनहोनी बात नहीं। डॉक्टरों का नर्सों से, प्रोफेसरों का अपनी छात्राओं से, अफसरों का अपनी स्टेनो सेक्रेटरी से प्रेम हो जाने का हमारे यहाँ आम रिवाज है। ये बात बिल्कुल अलग है कि उनकी ओर से इसमें प्रेम कम और शगल ज़्यादा रहता है। पर यह बात तो मुझे बहुत बाद में समझ में आई। मैंने तो अपनी ओर से पूरी ईमानदारी के साथ शुरू किया था, ईमानदारी और समर्पण के साथ। शिंदे नए नए तबादला होकर हमारे विभाग में आए थे। बेहद खुश मिजाज और खूबसूरत, आँखों में ऐसी गहराई जिसे देख लें वह गोते ही लगाता रह जाए। बड़ा शायराना अंदाज था उनका और जल्दी ही मालूम पड़ गया कि वे कविताएँ भी लिखते हैं। पत्र पत्रिकाओं में वे धड़ाधड़ छपती भी रहती हैं और इस क्षेत्र में उनका अच्छा खासा नाम है। आयकर विभाग की अफसरी और कविताएँ, है ना कुछ बेमेल सी बात, पर ये उनके जीवन की हकीकत थी। अब मैं चाहूँगी कि मैं आखिरी के आखिरी का अंश पढ़ती हूँ जिसे सुनकर वो बेहद खुश होती हैं। मतलब वो कुछ भी सोच रही होती हैं और वो आखिरी की लाइनें सुनती हैं तो बस हंसने लग जाती हैं। हाँ, तो इस देश में प्रेम के बीज मन और शरीर की पवित्र भूमि में नहीं, ठेठ घर परिवार की उपजाऊ भूमि में ही फूलते फलते हैं। भूल कर भी शादीशुदा आदमी के प्रेम में मत पड़िए।
दिव्य और महान प्रेम की खातिर बीवी बच्चों को दांव पर लगाने वाले प्रेम वीरों की यहाँ पैदावार ही नहीं होती। दो नावों पर पैर रखकर चलने वाले शूरवीर ज़रूर सरेआम मिल जाएँगे। हाँ, शादीशुदा औरतें चाहें तो भले ही शादीशुदा आदमी से प्रेम कर लें। जब तक चाहा प्रेम किया, मन भर गया तो लौटकर अपने खूंटे पर। ना कोई डर, ना घोटाला, जब प्रेम में लगा हो शादी का ताला। ये लाइन पढ़ते ही वो हंसने लगती हैं और कहती हैं कि तुझे पता है, ये मैंने खुद से ही बना के लिखा था। वैसे तो कहानी भी उन्होंने खुद से ही लिखी है, लेकिन वो आखिर में ये बात ज़रूर कहेंगी कि तुझे पता है मैंने ये खुद से लिखा था। हाँ, तो मैं एक बार पुनः जित जो भी हमारे साथ जो भी लोग जुड़े उन सभी का आभार व्यक्त करती हूँ, उन सभी का धन्यवाद करना चाहती हूँ। जनसुलभ पुस्तकालय का भी मैं धन्यवाद करना चाहती हूँ। और मनु जी तो हमारे साथ हैं ही, लेकिन उनको भी इस मंच के माध्यम से धन्यवाद देती हूँ, जिन्होंने मुझे इतना प्यार दिया। और एक बार मैं पुनः कहना चाहती हूँ कि ईश्वर से मेरी यही प्रार्थना है कि उनकी याददाश्त वापस आए और वो मेरे साथ वैसे ही फिर से बातें करें। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।